तो किसान भाईयों जो यह हमारा एजोला है इसको हमको उगाने के लिए करना क्या है कि इसके लिए सबसे पहले जो है उचित जगा का हमको इसमें चुनाओ करना है उचित जगा इसके लिए छायादार जगा होनी चाहिए, सीधे सूरज की रोषनी इसके उपर नहीं पढ़नी चाहिए, सूरज की जगर रोषनी पढ़ेगी तो इसकी जो सीधी रोषनी पढ़ेगी और ज्यादा तापमान होगा तो क्या होता है इसकी ब्रद्धी पर प्रतिक करीब होनी चाहिए देड़ मीटर इसलिए क्योंकि हमको इसमें काम करने में सुभधा रहती है और जो गड़े की गहराई है वो किसी भी हालत में 30 cm से ज्यादा नहीं होनी चाहिए लंबाई के लिए किसी भी लंबाई का गड़ा कर सकते हैं मगर जादा तर जैसे करीब मीटर तक जो है लंबा गड़ा ठीक रहता है क्योंकि उससे ज्यादा अगर गड़ा लंबा हम करेंगे तो फिर इसका समतली कर और और सारी चीजों में प्रभाव पड़ता है तो जब हम गड़ा इसमें कर लेते हैं करीब 30 cm का तो गड़े में अगर हमारे पास जो भी किसान पालकुक पास जो संसाधन है उस हिसाब से हम जो है गड़े का निर्मार करेंगे पक्का गड़ा भी कर सकते हैं या कच्चा गड़ा कर सकते हैं अगर किसान भाईयों के पास संसाधन कम है पैसों की थोड़ी कमी है तो ऐसी सितिमें कच्चे गड़े से भी काम चलाया जा सकत लेना चाहिए कि जो हमारा गढ़े के लंबाई चौड़ाई और गहराई गहराई है उस हिसाब से करीब आधा मीटर ज्यादा हमको सिल्पोलीन लेना चाहिए क्योंकि जब आधा मीटर हम ज्यादा लेंगे तो गढ़े में बिचाने के साथ साथ में साइड में हम अच्छे से दबा सकते हैं जिससे की हमारा जो पानी है वो ना बहे और उसके ओपर मिट्टी वगरा से दबा दें इस तरह से हम एक कच्छा गढ़ा तयार कर सकते हैं और हम करिका समतल होना चाहिए यह नहीं कि एक तरफ नीचा है एक तरफ पूंचा है तो पुरी तरफ समतली इक्रत हमारा गढ़ा होना चाहिए इस गढ़े को स्तैयार करने के बाद में फिर इसमें हम करीब तीन किलो मिट्टी भुर्भुरी मिट्टी खेत की वह हम बारीक पीस लेते हैं और पूरे टैंक में प्रतिवर्ग मीटर के हिसाब से फैला देते हैं मतलब एक वर्ग मीटर के लिए तीन किलो मिट्टी खेत की बारीक पिसी हुई पूरे इसमें हम एक वर्ग मीटर में फैला देते हैं इसी तरह जितना भी हमारा गड़े का साइज बड़ा होगा उसी हिसाब से मिट्टी की मात्रा भी बढ़ती चली जाएगी उसको फैलाने के बाद में फिर हम एक किलो गोबर कच्चा गोबर और उसके साथ में करीब 7 ग्राम सिंगल सुपर फास्पेट इन दोनों को हम मिलाते हैं पानी में एक घोल तैयार कर लेते हैं और प्रति वर्ग मीटर के हिसाब से उसको हम फैला देते हैं मतलब मेरा कहने का मतलब अगर एक वर्ग मीटर का हमारा गढ़्धा है तो उसमें साथ ग्राम सिंगल सुपर फास्पेट और एक किलो कच्चा गोबर यह दोनों को मिला करके समान रूप से फैला देंगे इसको फैलाने के बाद में फिर इस टाइंक को हम भर लेते हैं हमको टैंक को पानी से भरते वक्त एक चीद ध्यान रखने की ज़रूरत है कि पानी की जो गहराई है वो किसी भी हालत में 20 सेंटी मीटर से जादा नहीं हो जूप मैंने पहले ही बताया इसमें जड़ें जो होती है इसी एजोला की बहुत छोटी-छोटी जैसा कि आप देख झाल झाल